पहले बारां फिर बांसवाडा और फिर बाड मेर लगातार रेप की घटनाओं के कारण राजस्थान रेप कैपिटल बनता जा रहा है NCRB के डेटा के अगर बात करें तो एक साल में करीब 50% तक क्राइम रेट बढ़ा है महिलाओं के खिलाफ लगातार सामने आते इन बलातकार के मामलों के कारण बीजेपी ने हला बोल प्रदर्शन भी किया महिलाओं के खिलाफ अपराद में राजस्तान का देश में नंबर वन पर होना वाकई एक शर्म की बात है लेकिन फिर भी मैं इस मामले में सियम अशोग गहलोत की तारीफ करना चाहती हूँ नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अंचिका सारडा और ये सवाल आपके मन में भी आ रहा होगा कि गहलोत जी की इतनी बढ़ाई करने के पीछी मेरी मन्शा क्या है तो आज मैं आपको इस पूरे डेटा के पीछे की हकीकत से रूबरू करवाने जा रही हूँ जिसके बाद आप खुद सरकार के फैसलों की तारीफ करेंगे या मारवाड़ी में बोलू तो थे खुद गहलोत जीगी बढ़ाई करोगा दोस्तों इस बात में कोई दोराई नहीं है कि राजस्थान में महिलाओं के रेप और किड्नैपिंग जैसी खटनाएं बहुत ज्यादा होती है साल भर के हिसाब से कर देखें तो पुलिस में सेक्शन 376 यानि की 376 के तहत करीब 5-6,000 तक मामले दर्श होते हैं आपको बता दूँ कि रेप के चार्जेज में इस थारा में केस तर्श किया जाता है लेकिन इतनी बड़ी संख्या में केस तर्श होना ही इस बात के पीछे का कारण है कि राजस्थान देश में महिलाओं के खिलाफ अपराद के मामले में नम्मर वन पर पहुँच किया है बेशक एक राज्य के तोर पर हर सीम और राज्य के लिए ये शर्म की बात है लेकिन अशोग गहलोत ने इस बात को जानते वे भी पुलिस को इस तरह के मामलों में FIR दर्श करने के सक्त निर्देश दिये हैं जो की वाकई काबिले तारिफ है अब जो बात मैंने कही है उसके पीछे का फंडा भी मैं आपको समझा देती हूँ दोस्तों दरसल हर सरकार अपने साशनकाल को बेहत साफ सूथना दिखाना चाती है इसलिए क्राइम की डेटा को छुपाने की कोशिश भी सिस्टम की तरफ से की जाती है इसके लावा रेप की खटनाओं में बहुत बार पुलिस FIR तक दर्श नहीं करती ऐसे में लोग खुद ही ठक हार कर इनसाफ की उम्मीद खो देते हैं लेकिन सीम अशोक गहलोत ने साल 2019 में ये सरकुलर जारी किया था कि पुलिस को इन मामलों में हर हाल में FIR दर्श करनी होगी इसके बाद 2020 में उन्होंने फिर से एक सरकुलर जारी किया जिसमें उन्होंने पुलिस को याद दिलाया कि परिवादी की रिपोर्ट हर सूरत में दर्श कराई जाए देश में अनेक राज्य ऐसे हैं जहां पर रेप के बाद रिपोर्ट तक दर्श नहीं होती उर्टा पुलिस मामले को ढखने में लग जाती है इंडियन एक्सप्रेस के एक रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस के बड़े अधिकारी भी ये मानते हैं कि हर मामले में सबसे पहले FIR दर्श होना बहुत जरूरी है इस तरह के मामलों में जब पुलिस FIR दर्श नहीं करती तो इस से पीडित पक्ष का मनोबल तूट जाता है और उसे लगता है कि पुलिस के चक्कर काटने से कोई फाइदा नहीं है और इस चीत से अपराधी को फाइदा मिल जाता है किसे पी मामले में FIR दर्श करना पुलिस का फर्ज है लेकिन जब पुलिस ही FIR दर्श ना करें तो इनसाफ के तो उम्मीद ही बिकार है लेकिन सीम अशोग गहलोत ने ये सक्त निर्देश दिये हैं कि ऐसे मामलों में FIR दर्श करना ज़रूरी है और इसी वज़े से राजस्थान इस लिस्त में टॉप पर पहुँच गया मैं ये नहीं कहती कि सीम अशोग गहलोत की हर फैसले की मैं तारीफ करती हूँ या फिर मैं उनकी हर एक बात से सैमत हूँ लेकिन उनका ये जो फैसला है वो एक बहुत बोल्ड फैसला है जिसे लेना हर एक नेता के बसका नहीं है क्योंकि हर एक F.I.R. दर्श होने का मतलब है कि क्राइम का ग्राफ लगातार बढ़ते जाना और अगर हर मामले के F.I.R. दर्श होती है तो जाहिर सी बात है कि जादा मामले सामने आएंगे और ऐसे में राज्य की और राज्य सरकार की किरकरी होगी लोग ये सोचेंगे कि इस सरकार के राज्य में तो महिलाओं पर बहुत अपराध हो रही है लेकिन सीम अशोक गहलोत ने इस बात की बिल्कुल फिक्र नहीं की और ना ही उन्होंने अपनी छवी की फिक्र की बलकि साफ कह दिया कि आंकडों की परवा ना करें और F.I.R. दर्ज करें जिस वज़े से मामले बढ़े जरूर हैं लेकिन मामले सुल्जे भी ज्यादा हैं वो ऐसे कि जादा FIR दर्च करवाने पर कारवाई जादा हुई है और जहाँ पर कारवाई जादा हुई है वहाँ पर मामले कम हुई है। लेकिन अब ये हमारे समाज के लोगों पर है कि वो कब अपनी मानसिक्ता बदलते हैं और कब रेप जैसे अपराद छोड़ कर महिलाओं का सम्मान करना सीखते हैं लेकिन एक बोल्ड फैसला लेते वे अपनी छवी को दाउं पर लगाने का काम करना हर एक सीएम के बसका नहीं है तो दोस्तों आकडों के पीछे की हकिकत बया करने के लिए मैंने ये रिपोर्ट बनाए थी खास आपके लिए ये रिपोर्ट पसंद आई हो तो इसे लाइक और को शेर जरूर करें इस रिपोर्ट पर आप अपनी राय हमें कमेंज सेक्शन में जरूर बताएं वीडियो को अगर फैस्नुख पास पर देख रहे हैं तो पेष को लाइक कर ले और यूटर चैनल पर देख रहे है तोे चैनल को सब्सक्राइब करने